सो let guys, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Vivo के Y15 device के अंदर आप अल्ट्रा गेम मोड का यूज़ कैसे कर सकते हैं। अल्ट्रा गेम मोड ऑप्शंस काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शंस है और ये काफ़ी स्मार्ट ऑप्शंस है। आप इसका यूज़ करके किसी भी गेम वगैरह को अगर आप प्ले करते हैं तो वहाँ पर आप कॉल्स वगैरह को रिजेक्ट कर सकते हैं, इवन गाइज नोटिफिकेशन वगैरह को भी ब्लॉक कर सकते हैं। तो चलो हम डेमो करते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे यूज़ करना हमें अल्ट्रा गेम मोड का। इसके लिए जस्ट हमें सेटिंग्स को ओपन करना होगा। सेटिंग्स हमारी यहाँ पर, इसको हम क्लिक करेंगे। अभी मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ Vivo का V11 और इसके अंदर अभी Android 10 run कर रहा है। तो अगर आपको इसमें सेटिंग्स वगैरह में थोड़ी सी डिफरेंटिंग आती है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। हालांकि मैं आपको ऑप्शंस बता दूंगा कैसे यूज़ करना है। अगर आपका फ़ोन Android 10 पे अभी भी रन कर रहा होगा तो आपको सेम सेटिंग्स मिलेगी, आपको कुछ भी यहाँ पर डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा। तो मोस्टली क्या होता है कि जो अल्ट्रा गेम मोड का ऑप्शन होता है वो शॉर्टकट के अंदर ही मिल जाता है। तो हमारे फ़ोन के अंदर यहाँ पर आप इसको ओपन करिए। अल्ट्रा गेम मोड के अंदर आपको कलरफुल अल्ट्रा गेम मोड का पैनल मिलता है, लेकिन Android 11 और 12 के अंदर आपको एक अलग डिज़ाइन का यहाँ पर अल्ट्रा गेम मोड का पैनल देखने को मिल जाता है, जिसमें हमें सबसे पहले इनेबल करेंगे अल्ट्रा गेम मोड को। इसके लिए इनेबल अल्ट्रा गेम मोड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से भी आप अल्ट्रा गेम मोड इनेबल कर सकते हैं, जो आप यहाँ पर शॉर्टकट कंट्रोल सेंटर का यूज़ करके। हालांकि मैं यहाँ पर मेन सेटिंग्स के अंदर आ चुका हूँ और यहाँ पर गेम असिस्टेंट का पहला ऑप्शन है, इसको हम क्लिक करेंगे, जिसमें इनेबल पॉपअप बार और गेम साइड बार का दो ऑप्शन है। आप इसको इनेबल कर लेना। आगे मैं इसका डेमो दिखा दूंगा क्या यूज़ होता है इसका। यहाँ से बैक आएंगे। इसके बाद बैकग्राउंड कॉल्स का ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल हम कोई गेम वगैरह को प्ले कर रहे हैं तो उसके साथ अगर आपको बैकग्राउंड में कॉल्स वगैरह भी चाहिए तो आप इस ऑप्शन को यहाँ से इनेबल करेंगे तो बैकग्राउंड में कॉल्स आपको आती रहेगी आफ्टर गेम प्लेइंग में। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो ब्लॉक नोटिफिकेशन का ऑप्शन है। अगर गेम प्ले करते समय आपको नोटिफिकेशन वगैरह नहीं चाहिए, फॉर एग्जांपल व्हाट्सएप वगैरह की नोटिफिकेशन वगैरह आती है तो आप इसको ऑन करेंगे तो यहाँ से आपका जो नोटिफिकेशन वगैरह है वो भी ब्लॉक हो जाएगा। हमारे पास एक ऑप्शन मिलता है फोर्थ वाला जो है रिजेक्ट कॉल का, इसको आप क्लिक करेंगे। अगर आप यहाँ पर देख सकते हो all incoming call not all the allows some calls will be reject during the specific games. जब भी आप कोई गेम वगैरह खेल रहे हैं तो उसके साथ आपको कोई भी कॉल वगैरह नहीं चाहिए तो आप इसको ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए। अब यहाँ पर होगा क्या कि आपके जितने भी कॉल्स वगैरह होंगे सारी की सारी रिजेक्ट हो जाएंगी जब भी आप गेम प्ले करते हैं। हालांकि एक ऑप्शन और इनेबल हो चुका है अलाउ सम कॉल्स का। अगर आप चाहें तो इस पर क्लिक करके कुछ ऐसे नंबर्स को अलाउ कर सकते हैं जो आप जिसके कॉल्स वगैरह को आपको चाहिए बैकग्राउंड में, तो आप इस पर क्लिक करके कॉन्टैक्ट ऑप्शन ओपन हो जाएगा। वहाँ पर आप नंबर्स को सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद उसकी कॉल जो है आपके फ़ोन में आती रहेगी बैकग्राउंड में। हालांकि मुझे यहाँ पर रिजेक्ट नहीं चाहिए, मैं इसको बंद करूँगा। आप अपने मर्जी से इसको मैनेज कर सकते हैं, आप चाहे तो इसको ऑन कर सकते हैं या फिर आप उसे भी डिसेबल कर सकते हैं। यहाँ पर डिसेबल ऑटोमेटिक वाईफाई कनेक्शन का एक ऑप्शन है। अगर आपको कोई भी हॉटस्पॉट कनेक्शन आप कनेक्ट करके रखते हैं उसमें ऑटोमेटिक वाईफाई कनेक्ट होता रहता है, डिस्कनेक्ट होता रहता है, तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर दीजिए, हमेशा के लिए जो है डिसेबल हो जाएगा, ये ऑटोमेटिक कनेक्ट और डिस्कनेक्ट नहीं होगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इसका जो है ऑटोमेटिक कनेक्ट और डिस्कनेक्ट का आपको प्रॉब्लम वगैरह फेस करते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। हालांकि एक सेटिंग्स और हमें देखने को मिलती है ब्राइटनेस लॉक की। अगर आपको अपने फ़ोन की जो ब्राइटनेस है डिस्प्ले की उसको लॉक करनी है किसी पर्टिकुलर ब्राइटनेस के साथ, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मेरा फुल ब्राइटनेस है, अगर मैं इसके साथ यहाँ पर लॉक कर दूंगा तो जो भी गेम हम यहाँ पर ऐड करेंगे उस गेम के अंदर इसी ब्राइटनेस के साथ हमें देखने को मिलेगी। इसके अंदर आपको कोई भी कम और ज़्यादा ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर इवेंट टचेस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे।
इसमें देखेंगे shrink notification bar triggered area का ऑप्शन है। आप ये जो फुल स्क्रीन डिस्प्ले के जैसा है, अगर आप इसको ऑटोमेटिक फिटिंग के साथ यूज़ करते हैं तो फुल स्क्रीन में यूज़ नहीं कर पाएंगे एप्लीकेशन को। लेकिन अगर आप यहाँ पर इस ट्रिगर्ड एरिया को यूज़ कर देते हैं, जो नोटिफिकेशन वगैरह आती है तो आपके ऊपर साइड बार में रहेगी जो ट्रिगर्ड एरिया के साथ है। डिसेबल 3 फिंगर स्क्रीन कैप्चर का ऑप्शन है। 3 फिंगर का स्क्रीनशॉट अगर आप लेते हैं तो अगर आप चाहें तो उसको भी डिसेबल यहाँ से कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है यहाँ पर ऑफ स्क्रीन ऑटो प्ले का, आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ऑटो प्ले कर सकते हो। लाइक जो भी स्क्रीन आप when the screen is off, जब आप स्क्रीन को अपने ऑफ कर देते हो तभी ये गेम जो है ऑटोमेटिकली रनिंग मोड में रहेगा, तो आप इसको ऑन कर सकते हो। हालांकि ये जो ऑप्शन है ऑन करने का ऑप्शन नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको यूज़ कर सकते हैं। जब आप किसी गेम वगैरह को प्ले करेंगे तो ऑटोमेटिक ये ऑप्शन आपको आ जाएगा ऑन करने के लिए। गेम पिक्चर इन पिक्चर का ऑप्शन मिलेगा। जब भी हम किसी गेम वगैरह को प्ले करते हैं तो वहाँ पर आपको क्या करना है, 3 फिंगर का नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको कुछ पॉपअप बार साइड हो जाएगा। जैसे कि अगर व्हाट्सएप यूज़ करते हैं, मैसेज यूज़ करते हैं, ऐसे एप्लीकेशन, तो उस पॉपअप बार से भी आप उसको स्प्लिट स्क्रीन के साथ यूज़ कर सकते हैं। लाइक एक स्क्रीन में आपका गेम प्ले होगा, दूसरे में आप जो है उस नोटिफिकेशन को मैनेज कर सकते हैं जिस एप्लीकेशन से आई हुई है। उम्मीद करते हैं कि आप अल्ट्रा गेम मोड को समझे होंगे। हालांकि प्लस करके आप यहाँ से किसी भी गेम को आप यहाँ पर अल्ट्रा गेम मोड के लिए यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मैंने इंस्टाग्राम को ऑलरेडी ऐड करा था, फेसबुक को भी ऐड करना चाहूँ तो यहाँ पर ऐड पर क्लिक करोगे तो फेसबुक भी ऐड हो जाएगा। अब जब कभी भी हम फेसबुक को ओपन करेंगे, फॉर एग्जांपल मैं फेसबुक को ओपन भी कर लेता हूँ। फेसबुक को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से ऑप्शन मिल जाएगा। हमने यहाँ पर गेम साइड बार की बात की थी, तो आप यहाँ पर साइड बार में करेंगे तो गेम साइड बार का एक पॉपअप आएगा, जो आप यहाँ से भी उसे मैनेज कर सकते हैं। होपफुली गाइस सब कुछ आप समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में इसकी रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजन वगैरह है तो नीचे कमेंट सेक्शन है, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इवन गाइस इंस्टाग्राम का हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ भी फॉलो करके अपने सवाल वगैरह पूछ सकते हैं। एंड गाइस हम मिलते हैं फिर किसी दिन नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।